Hi good evening everyone, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। सो, जिस पल का हम सब बहुत ही ज्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वो पल अब आ चुका है। वेल फाइनली फाइनली मार्केट में थोड़ी अब रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल रही है। वेल nifty देखेंगे तो 245 पॉइंट्स 1.3 परसेंट आज नेगेटिव क्लोज हुई है एंड banknifty 550 पॉइंट्स 1.2 परसेंट आज नेगेटिव क्लोज हुई है। एंड जो मेजर लेवल्स हमने कल डिस्कस भी किए थे वो ऑलमोस्ट सारे मेजर लेवल्स के नीचे ही क्लोज किया है एंड अच्छी खासी आज रिट्रेसमेंट दिखाई है। सो, अगर आज आप banknifty की बात करेंगे, सो banknifty 44,000 की रेंज में ही खुली थी, ऑलमोस्ट फ्लैट खुली थी, लेकिन हमने क्या देखा, वेल मॉर्निंग सेशन में थोड़ी सी कंफ्यूजन थी banknifty में, आ, उसके बाद लेकिन क्लियर एक मोमेंटम आया। आ, तो आप देख सकते हैं पहले ये हंड्रेड वन ट्वेंटी पॉइंट्स कंटिन्यूसली ऊपर जाती है, आ, तो उस पॉइंट पे थोड़ा banknifty कंफ्यूजन दिखाती है। वेल nifty तो ओपनिंग के बाद से एकदम क्लियर थी कि nifty को नीचे ही जाना है, लेकिन banknifty में ऐसी स्टोरी नहीं थी। banknifty पहले थोड़े टाइम के लिए एटलीस्ट एक डेढ़ घंटे के लिए थोड़े कंफ्यूजन में चल रही थी कि ऊपर जाना है या नीचे। उसके बाद फिर जैसे ही अपना जो आज का लो है वो banknifty ने तोड़ा है, आ, उसके बाद बहुत ही अच्छी एक रैली दिखाई है नीचे की तरफ। सो 11:30 पे banknifty अपने डे लो पे आई थी, वहां पे सपोर्ट भी लिया था, लेकिन उसके अगली कैंडल में जैसे ही अपना आज का लो तोड़ती है banknifty, बहुत ही अच्छी हमें नीचे की तरफ रैली दिखती है। एंड ये मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी, जो मेरा पेड चैनल है उस पे भी मैंने डिस्कस किया था कि 43,850 आज एक देखने वाला लेवल होगा, अगर ये टूटता है बहुत ही अच्छी इसमें तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट की नीचे की तरफ मूव आ सकती है। एंड वैसा हुआ भी बिकॉज 43,850 जैसे ही टूटा नीचे की तरफ, यहाँ पे हमने बहुत ही अच्छी नीचे की तरफ रैली देखी एंड banknifty ऑलमोस्ट 43,400 तक गई थी नीचे। सो अभी बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुकी है मार्केट एंड अब देखते हैं क्या होता है। सो अब इसमें जो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स बन सकते हैं, सो ऊपर की तरफ 43,850 अब एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस एक्ट करेगा एंड उसके बाद फिर 44,140 है जो ऑल टाइम हाई था, तो वो अब आसपास तो कहीं मुझे दिख नहीं रहा। मार्केट थोड़ा रिट्रेसमेंट थोड़ा और करेक्शन कर सकती है nifty banknifty दोनों ही। सो नीचे की तरफ देखेंगे तो जो इमीडिएटली सपोर्ट है 43,350 का, अगर वो निकालती है देन फिर 43,000 है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है banknifty के लिए। लेकिन अगर 43,000 का लेवल भी टूटता है नीचे की तरफ देन फिर थोड़ी इसमें अच्छी खासी करेक्शन और हमें देखने को मिल सकती है banknifty में। और चलिए nifty भी देख लेते हैं। वेल nifty देखेंगे तो 18,620 की रेंज में आज ओपन हुई थी एंड पहली कैंडल से ही क्लियरली nifty एकदम क्लियर थी कि आज वो कंटिन्यूसली नीचे ही जाएगी, इसमें कोई रिट्रेसमेंट नहीं करेगी, कोई नाटक नहीं करेगी, सीधा नीचे जा, जाएगी एंड वैसे ही वो गई। बिकॉज हमने देखा पहली कैंडल से ही कंटिन्यूसली फॉल की है nifty, एक बार भी मुड़कर नहीं देखा है। और 18,600 की रेंज में ओपन हुई थी, 18,400 की रेंज में क्लोज किया है अभी nifty ने। सो, अभी मार्केट 18,400 एग्जैक्ट पे क्लोज हुई है और इसमें अब देखेंगे कल के लिए तो 18,550 जो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट था पहले ऊपर की तरफ, अब वो एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस एक्ट करने वाला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस एक्ट होगा।
And one of the most important resistance, अब ये देखना ये रेसिस्टेंस बहुत ज्यादा वर्क होने वाला है जो है 18,700। अब ये नियरली तो कहीं नहीं टूटने वाला है, मार्केट अब थोड़ा रिट्रेस कर सकती है और एंड साइडवेज टू बेरिश अब डेफिनेटली रह सकती है मार्केट थोड़ा और। और नीचे की तरफ देखेंगे वेल अगर फ्लैट खुलती है एंड जो आज का लो वो निकालती है देन डेफिनेटली 18,250 टेस्ट हो सकता है nifty में, उसके बाद फिर 18,100 टेस्ट हो सकता है, उसके बाद फिर 18,000 है। वेल nifty में मल्टीपल सपोर्ट्स हैं, अगर 18,000 निकालती है nifty नीचे की तरफ देन डेफिनेटली अच्छा खासा करेक्शन हमें और देखने को मिल सकता है nifty में। और चलिए अब एक बार मेरी ट्रेड भी देख लेते हैं। सो ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर दूं। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो 8000 आज नेगेटिव क्लोज हुआ। गाइज आज बहुत ही अच्छी ट्रेड मिलती, बट यही है कि I was just following the system and system में क्या हुआ, banknifty स्टार्टिंग में वेल मॉर्निंग सेशन में थोड़ी कंफ्यूजन में थी, जिसकी वजह से मेरा दोनों तरफ के स्टॉप लॉस हिट हो गए, वरना बहुत ही अच्छी एक ट्रेड मिलती banknifty में आज एंड हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता था। इसको banknifty को एक बार मैं फाइव मिनट्स कर देता हूं तो आपको ज्यादा बेटर समझ आएगा। तो सॉरी 9:30 को इसमें पहले मेरा putoption का स्टॉप लॉस हिट हो गया था। सो, जो ये वाली कैंडल है, इस रेड कैंडल ने पहले मेरा putoption का स्टॉप लॉस हिट कर दिया था बिकॉज मार्केट फॉल कर रही थी। लेकिन क्या होता है अनफॉर्चुनेटली यहां से इस लेवल से I don't know why but banknifty थोड़ा रिट्रेस करने लग गई, जिसकी वजह से क्या होता है banknifty ऊपर जाने लग गई एंड जो calloption के premium है वो बहुत ज्यादा जल्दी स्पाइक होने लग गए, जिसकी वजह से आप देखेंगे 957 पे एग्जैक्टली वेल ये वाली जो रेड, ये वाली जो ग्रीन कैंडल है इसके टॉप पे मेरा calloption का स्टॉप लॉस भी हिट हो गया था। एंड उसके बाद आप देखेंगे तो कितनी बड़ी मेजर मूव है जो हमने मिस कर दी, बिकॉज उसके बाद एक बार भी मार्केट ऊपर नहीं गई एंड यही वाली जो हाईएस्ट कैंडल थी, इसी हाईएस्ट कैंडल में मेरा calloption का स्टॉप लॉस भी हिट हो गया था। ऐसे बहुत सारे दिन आते हैं जब आप कुछ पॉइंट से बस रह जाते हैं एंड कुछ पॉइंट्स की वजह से आप इतना बड़ा बड़ा प्रॉफिट्स मिस कर देते हैं, but that's fine, that's all part of system and we just have to stick to our system. उसमें हम कुछ ऐसा, उसमें हम कुछ ऐसा कर नहीं सकते ज्यादा। सो, उसके बाद हमने देखा कि मार्केट में बहुत बड़ी फॉल आई, but unfortunately we miss that move, but that's fine and will get ready for the next week now. और Indiavix देखेंगे तो आज 13.7 पे क्लोज हुई है। वेल 6.5% आज पॉजिटिव क्लोज हुई है, 0.8 पॉइंट्स आज ऊपर हुई है। तो यही है सिर्फ एक दिन की रिट्रेसमेंट से, सिर्फ एक दिन में जो मार्केट ने हल्का रिट्रेसमेंट दिखाया है उसकी वजह से आप देखेंगे तो 7% Indiavix पॉजिटिव आज क्लोज हो गई। कहाँ 13 के नीचे चल रही थी एंड हम डिस्कस कर रहे थे कि प्रीमियम्स थोड़े आपको कम मिल सकते हैं बिकॉज 13 के नीचे चल रही थी Indiavix, लेकिन आज आप देखेंगे तो 7% आज पॉजिटिव क्लोज हुई है।
13.7 पे चल रही है एंड अभी तो मुझे लगता है कि मार्केट थोड़ा और रिट्रेस कर सकती है, जिसकी वजह से डेफिनेटली मार्केट में फियर थोड़ा और ज्यादा आएगा एंड डेफिनेटली Indiavix थोड़ी और ज्यादा आएगी, जिसकी वजह से ऑप्शन सेलर को आई होप थोड़ा रिलैक्स हो, बिकॉज प्रीमियम्स थोड़े ज्यादा मिलेंगे, हमें थोड़ा और ज्यादा ऑप्शन मिलेगा पैसा कमाने का। So that's it for today guys, ये था आज की वीडियो के बारे में। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया एंड कैसा रहा आपका पूरा दिन। सो यही था आज के लिए, let's meet in the next video then.